पहरे दोस्तों नमस्कार आज का जो शुब्टे नवा है 11 सितंबार एक महत पूंड दिन आज के दिन जो वेक्ति पैदा होते हैं उन्हें घटना घटने का कई बार पुर्वा बहुत होता है स्क्राइब देखते हैं आपके मन के भीतर बीट हम जो आज के दिन पैदा होते हैं आज के दिन जो वेक्ति पैदा विया है जन्हों ने जन्म लिया है तो आपको यह वर्श है आपको सुर्वात में तरह सा लगाना था की काफी दन आएगा दन से जोड़े चेत्रों कुछ और वो ऐसा दीख रहा थे कि जो धन आपके पास आने वाला है प्रतीत हो रहा थे कि जो धन आपके पास आएगा अब वो कहीं फस गया है 50-50 की स्थितियां है या कुछ ऐसी परिस्थितिया बन गए कि उस धन को आप निकाल नहीं पा रहे हैं जिकि इसनी टेंशन ना करें समय जैसे से बीटते जाएगा तो निकाल भाविश्य में कुछ रस्ता उसका भी आपके लिए बन जाएगा जिनकी रेटा पर से एक दसनी से टाइस है उनके लिए आज का दिन जो है मध्यम फलदाय कह सकता हूं बहुत ज्यादा लाब भी नहीं बहुत ज्यादा हरी भी नहीं यात्रा हो सकती है और समय आज का जो दिन केवल आज का दिन थोड़ा सा उतार चड़ाव से युक्त आपका हो सकता है आप एंड डाउन आज के दिन आपके साथ हो सकते हैं जैसके रेटा पर 21-29 पीस हो सकता है धन्से जुड़े चेत्रों पर कुछ चेत्रों पर उन्हें नहीं तो थोड़ा सा रूक रहा है उनके महनत का फाल को दूसरा खा रहा है तो थोड़ा सा पुके और फिर आगे चलें कर ज्यादा स्पीड चलना भी ठीक नहीं होता थोड़ा सा पूप कर चलें डियां और फिर आपके बढ़ए तो भेतर या फिर अपने गुरू से करें लेकिन समय अभी जो है थोड़ा सा अनुकूल नहीं उता तड़ाओ इसलिए सोच समझ कर निनायले जिनकी रेड़ा बर्त है पांच चौदा तेई से उनके लिए जो आज का दिन है थोड़ा सा मन परिवर्तित होता हुआ कुछ नई चीज़ों पर उनका मन का पर कुछ नई चीज़ें मिल सकते हैं लाव हो सकता है जिसकी रेड़ा बर्त साथ सोला पतिस है उनके लिए जो आज का दिन है थोड़ा सा संघर्ष में और कोई हिर्दय विदारक समचार उनने मिल सकता है दिल तूट सकता है को चीज़ें ऐसी हो सकती है जो आपको अच्छ सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप मुझे संपर कर सकते हैं 7415 11400 पर और अधिक जान करी पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यों अर्मच